Something good is going to happen. Something good is in store. We are together again. भाई हम एक साथ हैं तो फिर कमाल की चीज़ें तो होती रहेंगी, यस नो। तो आज भी मैं एक कमाल लेकर आई हूँ जो कि आपकी स्किन को पिगमेंटेशन से फ्री कर सकता है, अनइवन स्किन टोन को फिक्स कर सकता है, आपके चेहरे पर अंदर से ग्लो लेकर आ सकता है। टॉपिकल एप्लीकेशन से अंदर से ग्लो जी बिल्कुल आ सकता है, प्रोवाइडेड आप खुशी खुशी इस रेमेडी को कीजिए, स्ट्रेस ना लीजिए, अच्छा खान पान रखिए और फिर आप देखिए कि कैसे अंदर से ग्लो आता है टॉपिकल एप्लीकेशन से ही। जी हाँ, तो ये आप फेस वॉश की तरह यूज़ कर सकते हैं। आज जो रेमेडी मैं बता रही हूँ उपटन की तरह यूज़ कर सकते हैं, फेस मास्क की तरह यूज़ कर सकते हैं, बॉडी वॉश की तरह यूज़ कर सकते हैं, जैसे आप इस्तेमाल में लेना चाहते हैं। मैं हर स्किन टाइप के लिए इंडिविजुअली बताने वाली हूँ कि कैसे इस्तेमाल में लाया जाए ताकि ये कमाल ही कर दे। रेडी एवरीबॉडी? थोड़ा सा टाइम इन्वेस्ट कर सकते हैं DIY में, तो आज मैजिक ही होने वाला है। रेडी एवरीबॉडी? आइए जानते हैं what all needs to be done. Hello to my wonderful, beautiful and amazing audience. I really hope you all are just rocking और सर्दियों को खूब एंजॉय कर रहे हैं। नीचे लिखकर बताइए कि अपने आप को वार्म रखने के लिए आप कौन सा मेथड यूज कर रहे हैं, क्योंकि मैं आजकल काफी सारे एक्सप्लोर कर रही हूँ। अभी तक बेस्ट पर अचीव करना शायद मेरे लिए अभी बचा है थोड़ा वक्त, तो आप नीचे लिखकर मुझे हेल्प जरूर कीजिए कि आप हीटर यूज करते हैं, अंगीठी यूज करते हैं, बायोफ्यूल यूज करते हैं, what are you using, let me know in the comment section, ताकि मेरी ये जो जर्नी है थोड़ी सी आसान हो जाए। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो SUBSCRIBE जरूर कीजिएगा, क्योंकि ये community is one of its kind. नीचे जाकर देखिए कमेंट सेक्शन में क्या कमाल मेरी ऑडियंस कर रही है, कितने प्यारे कमेंट्स कर रही है, कितने सारे खूबसूरत, अ, अपने रिजल्ट्स हमें बता रही है, एंड यू will be amazed. आपके पैसे भी बचते हैं इस चैनल को SUBSCRIBE करने से, क्योंकि मैं किचन में मौजूद सिंपल चीजें आप कैसे अपनी स्किन केयर और हेयर केयर के लिए यूज कर सकते हैं ये डिस्कस करती हूँ। तो अगर आपको हमारा चैनल और इसका कंटेंट पसंद आए तो SUBSCRIBE कीजिएगा और बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक ब्लेंड ऑफ पाउडर, जी हाँ, बहुत ही सिंपल सा, जो कि आपकी स्किन को बहुत हद तक अपलिफ्ट करेगा। मैं ऐसा क्यों कह रही हूँ, क्योंकि देखिए हम जितने भी मार्केट बेस्ड प्रोडक्ट्स यूज करते हैं उनमें चाहे थोड़ी सी मात्रा में प्रिजर्वेटिव्स होते हैं। प्रिजर्वेटिव्स आपके ऑर्गेनिक चीजों को स्टेबल रखने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। सारे के सारे मार्केट बेस्ड प्रोडक्ट्स खराब हैं ऐसा मैं कभी नहीं कहती हूँ, लेकिन कुछ ऐसे होते हैं जिनके प्रिजर्वेटिव्स काफी ज्यादा ऐसे होते हैं कि नाम भी प्रोनाउंस नहीं किए जाते हैं, है ना। तो इस, अ, सिनेरियो में जब आपने बहुत सारे केमिकल प्रोडक्ट्स यूज किए हुए हैं और आप अपने स्किन टेक्सचर को नॉर्मलाइज नहीं कर पा रहे हैं, जैसा आप उसके साथ यू नो आप चाहते हैं स्किन जैसी हो वैसे अचीव नहीं कर पा रहे हैं, तो आपको नेचुरल रेमेडीज के टुवर्ड्स आना चाहिए और ये पाउडर एक बहुत अच्छा, अ, इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल उस चीज़ का हो सकता है। जैसा कि मैंने आप सभी को इंट्रोडक्शन में बताया कि इस पाउडर को आप एज फेस वॉश, एज उपटन, एज फेस मास्क, जैसे आप कंफर्टेबल हैं वैसे यूज कर सकते हैं। पाउडर को एक मास्क के रूप में तब्दील करने के लिए बहुत सारे विकल्प हैं जो कि मैं आगे वीडियो में आपके साथ डिस्कस करूंगी। अपनी स्किन के अनुकूल इसको बनाकर आप अप्लाई कीजिए और देखिए कि कैसा मैजिक ये आपके लिए करता है।
इसका प्रिपरेशन बहुत ही आसान है, लेकिन अगर आप स्किन केयर एंथुजियास्ट नहीं हैं तो आपको थोड़ा सा टीडियस लग सकता है कि इतना सारा तामझाम करना पड़ेगा। लेकिन यकीन मानिए कि ये तामझाम अगर आप एक बार कर लेते हैं तो महीने भर के लिए आप अपनी स्किन को एकदम बेस्ट कर सकते हैं। आपको सिर्फ मॉइस्चराइज और सनस्क्रीन, दैट्स इट, दो चीजें करनी है, बाकी सब कुछ ये खुद कर लेगा, क्योंकि इसमें एक्सफोलिएटर का काम भी होने वाला है, क्लेंसिंग का काम होने वाला है, नरिशिंग का काम होने वाला है, मॉइस्चराइजिंग का काम होने वाला है। I mean you are going to be really happy. तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं इस मैजिकल पाउडर का प्रिपरेशन। सबसे पहली चीज जो यहाँ पर आपको लेनी है वो है अप्रॉक्सीमेटली दो बड़े चम्मच मसूर की दाल। जी हाँ, वही बेबी पिंक कलर की दाल जो कि आपकी त्वचा को भी पिंकिश बना सकती है। इसका लिटरल काम होता है आपके चेहरे को क्लीन करना। देखिए, जिस भी रेमेडी में हम बेसन का इस्तेमाल करते हैं और आपको लगता है कि बेसन आपको सूट नहीं करता है, तो आप मसूर दाल के पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि क्लेंजिंग इसका भी काम है। ऑब्वियसली बेसन थोड़ा सा बेहतर होता है अगर आपने यूज किया है तो। कभी आप हाफ फेस को बेसन से और हाफ फेस को मसूर दाल से क्लीन करके देख सकते हैं, and I am hundred percent sure कि बेसन ही विनर होगा। लेकिन कुछ लोगों को सूट नहीं करता है, तो मसूर दाल इज अ ग्रेट सब्सटीट्यूट। क्या करना है, आपको एक पैन लेना है, इसमें दो चम्मच मसूर दाल को अच्छे से ड्राई रोस्ट करना है। कुछ नहीं करना, हम सिर्फ इसका जो मॉइस्चर कंटेंट है इफ एट ऑल उसको हटा रहे हैं। एकदम करारी हो जानी चाहिए क्योंकि हम इसको पाउडर में तब्दील करेंगे लेटर ऑन। अगर आप कोई ऐसे जन हैं जो कि कंफर्टेबल नहीं है कि भाई पता नहीं ये सूट करेगा या नहीं, तो इंडिविजुअल इंग्रेडिएंट्स जो यहाँ इस्तेमाल होने वाले हैं आप उनको पहले पैच टेस्ट कर लीजिए। अगर कंफर्टेबल हैं तो ब्लेंड बनाइए, अदरवाइज सीधा आप पूरा का पूरा एक साथ ही ब्लेंड बना सकते हैं, जैसा कि मैं आगे बनाने वाली हूं। दूसरा इंग्रेडिएंट जो यहाँ पर आपको लेना है वो है ग्रीन ग्राम। जी हाँ, जिसको हम कहते हैं मूंग की दाल, जो कि बहुत ही कमाल का स्प्राउट होती है और आप उसको जब सेवन करते हैं तो आपके शरीर में वो सारे के सारे प्रोटीन एंड विटामिन्स, न्यूट्रिएंट्स सब आपको मिल जाते हैं, and that's great for your health. यहाँ पर ग्रीन ग्राम को भी आपने दो बड़े चम्मच लेके ड्राई रोस्ट करना है एंड इसको पाउडर में तब्दील करना है। नाउ ग्रीन ग्राम जो आप यहाँ ले रहे हैं ये एक एक्सफोलिएटर है। अब जाइए इसके बारे में पढ़िए। मैं बोल रही हूँ कि भाई ऐसा रगड़ेंगे तो एक्सफोलिएट तो हो गई, ऐसा नहीं है। इसकी कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी है कि आप इसको रगड़िए भी मत, जस्ट लगा लीजिए हल्का सा एंड लेट इट बी. ये खुद एक्सफोलिएशन करेगा, आपकी स्किन को ब्राइटर बनाएगा, क्लियरर बनाएगा, सपल बनाएगा, and that's when you will say कि हाँ ये एक बहुत अच्छा एक्सफोलिएटर है। नंबर थ्री आपको यूज करना है दो बड़े चम्मच फेनुग्रीक सीड्स। नाउ फेनुग्रीक सीड्स यानी कि मेथी दाना, हमने बालों के लिए इसका मैजिक देखा है। अब स्किन के लिए जरा देखकर देखिए कि क्या होता है। ये आपकी स्किन पर एंटी एजिंग के लिए आपने जितने प्रोडक्ट्स यूज किए हैं ये उनका काम अकेले कर सकता है। जी हाँ, आप इसको रात भर सोक करके, ग्राइंड करके, उसका पेस्ट लगा के, सिर्फ इसी का पेस्ट लगा के देख लीजिए कि what magic it can do for you. लेकिन यहाँ पर क्योंकि हम इसकी शेल्फ लाइफ बहुत लंबी करने वाले हैं तो आप इसको ड्राई रोस्ट कर लेंगे, अलग से ले लेंगे और इसको भी पाउडर में तब्दील कर लेंगे।
अगर आप कोई ऐसे जन हैं जो कि मैंने बोला स्केप्टिकल हैं कि पता नहीं सूट करेगा या नहीं, तो इंडिविजुअली ड्राई रोस्ट कीजिए और फिर इसको अप्लाई कीजिए, चेक करके बार बार पैच टेस्ट। अदरवाइज आप सारे के सारे एक साथ ड्राई रोस्ट कर सकते हैं और इसको ठंडा होने के लिए रहने दीजिए और उसके बाद पूरे के पूरे ब्लेंड को एक साथ पाउडर में तब्दील कर लीजिए। क्योंकि मुझे बेसन बहुत अच्छे से सूट करता है, मेरे लिए कमाल का क्लेंजर है, इसीलिए मैं यहाँ पर दो बड़े चम्मच येलो ग्राम भी ले रही हूँ, जिसको कहते हैं चना दाल, जिससे बेसन बनता है। तो इसको भी आप ग्राइंड कर सकते हैं। ये ऑप्शनल है, आप नहीं चाहें तो आप डेफिनेटली स्किप कर सकते हैं क्योंकि मसूर दाल ऑलरेडी यूज हो चुकी है। इन सभी कमाल के इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से ड्राई रोस्ट करने के पश्चात आप इसको ठंडा होने दीजिए और ठंडा होने के बाद आप इसको पाउडर्ड फॉर्म में ग्राइंड कर लीजिए। ग्राइंड करने के बाद आप देखेंगे कि इसमें क्योंकि फेनुग्रीक यूज हुआ है तो हल्के हल्के छिलके भी होते हैं। द बेस्ट वे इज कि आप इसको हल्का हल्का छान लीजिए। छानने से होगा ये कि जो दरदरा सा पिसा हुआ पाउडर होगा, जो छिलके होंगे दाल के, वो अलग हो जाएंगे और बिल्कुल फाइन पाउडर आपके पास आ जाएगा। इसको आप प्रेफरेबली एक ग्लास जार में स्टोर कर लीजिए क्योंकि उसमें मॉइस्चर नहीं आएगा, किसी भी प्रकार की कोई परेशानी आपको नहीं होगी। और इसमें आप एक छोटा सा स्पून रख लीजिए ताकि you know extraction easy हो जाए। That's it. और आपका मैजिकल फेस मास्क बनकर रेडी हो चुका है। Now coming to the application, हमारा मैजिकल पाउडर बनकर रेडी हो चुका है। आपको बहुत थोड़ा सा पार्ट अपने हाथों में लेना है और गीले चेहरे पर अच्छे से मसाज करके splash water and you are good to go. ये बहुत ही कमाल का फेस क्लेंजर है। आपको कोई फेस वॉश की ज़रूरत महसूस नहीं होगी क्योंकि आपका जितना भी डर्ट, पोल्यूटेंट, ऑयल जितना भी होगा वो सब हट जाएगा और आपकी स्किन काफ़ी रिफ्रेश्ड हो जाएगी। तो ये तो हो गया उन लोगों के लिए जो कि ड्राई पाउडर्स इस्तेमाल कर चुके हैं, सेंसिटिव स्किन नहीं है और आसानी से इस ब्लेंड को अपने चेहरे पर एवरी सिंगल डे, जी हाँ, एवरी सिंगल डे यूज कर सकते हैं। अगर आप कोई ऐसे जन है जिनकी स्किन बहुत ड्राई है तो ये ड्राइड पाउडर्स हैं, तो ऑब्वियसली आपकी स्किन थोड़ी सी ड्राइनेस की टुवर्ड्स जा सकती है। तो आपको इसे यूज करने के लिए पहले थोड़ा सा पार्ट अपने हाथों में लेना है, जितना आप कंफर्टेबल हैं, please play with the ratio. और इसमें आप दही या मलाई, जिसके लिए आप कंफर्टेबल हैं, अच्छे से मिला के अपने चेहरे पर लगा के कुछ देर के लिए छोड़ सकते हैं और फिर मसाज करते हुए गीले हाथों से इसको वॉश कर सकते हैं। आप देखेंगे कि आपके चेहरे में क्लेंजिंग हुई है, एक्सफोलिएशन हुआ है आपके चेहरे में, मतलब आपको किसी भी प्रकार का कोई एक्सटर्नल एप्लीकेशन की जरूरत नहीं महसूस हो रही है। लेकिन क्योंकि आप ड्राई स्किन वाले हैं तो मॉइस्चराइजर तो डेफिनेटली इस्तेमाल करना है, you can not skip that. तो अच्छे से अपनी स्किन को मॉइस्चराइज कीजिए, बाहर जा रहे हैं या घर पर है, दोनों ही सिनेरियोज में सनस्क्रीन का इस्तेमाल कीजिए and you are good to go. अगर आपकी तैलीय त्वचा है यानी कि ऑयली स्किन है तो इसी पाउडर में आपको लेना है रोज वाटर या नॉर्मल वाटर, जैसे आप कंफर्टेबल हैं, अच्छे से मिलाइए और अपने चेहरे पर अच्छे से लगाकर रहने दीजिए for some time and then again wet hand से इसको हल्का हल्का मसाज करते हुए splash water and you are good to go. कोई परेशानी नहीं है, ये एकदम क्लेंजर की तरह, एक्सफोलिएटर की तरह, स्क्रब की तरह काम करेगा और आपका चेहरा बिल्कुल क्लीन हो जाएगा।
अगर आपको ना तो ड्राई है ना आपकी ऑयली है, कॉम्बिनेशन स्किन है, नॉर्मल स्किन है, ज़्यादा कोई परेशानी नहीं होती है, the best test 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 way to use it is आपको ये पाउडर लेना है, हल्का सा इसमें पानी लीजिए और योगर्ट मिला लीजिए या हंग कर्ड, योगर्ट या हंग कर्ड जो भी अवेलेबल है, मिला के और उसके बाद थोड़ी देर रहने दीजिए ताकि ये पाउडर्स थोड़े से सॉफ्ट हो जाएं और फिर इसको आप अपने चेहरे पर लगाइए और वापस आके बताइएगा कि क्या हुआ, क्योंकि मैजिक हो जाता है विद योगर्ट, क्योंकि ये आपकी स्किन को इतना इतना हाइड्रेट कर देता है, इतना सॉफ्ट एंड सपल बना देता है और आप इसको हर दिन कर सकते हैं, तो सोचिए क्या कमाल होगा। देखिए, अगर आप इसको एज फेस वॉश यूज कर रहे हैं, सिंपल पा-, पानी मिलाना है, then it is good to use every single day. लेकिन अगर आप कोई और इंग्रेडिएंट यूज कर रहे हैं इसको बनाने के लिए, तो I would say alternate days would be the best, क्योंकि डेली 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 एक ही इंग्रेडिएंट चेहरे पर लगेगा। I am talking about the wet ingredients, यानी कि, अ, दही, योगर्ट वगैरह। तो आपको शायद, शायद in the long run you, आपकी स्किन कंफर्टेबल ना हो, तो alternate days slow and steady आप अपनी स्किन को क्लीन कीजिए and you will be amazed to see the results. If at all आप इस ब्लेंड ऑफ पाउडर्स को एज उपटन इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप इसमें 1 teaspoon of, uh, camphor powder, 1 teaspoon of rose petals powder और कस्तूरी हल्दी, इन तीनों को अच्छे से मिला लीजिए और इसका इस्तेमाल एज उपटन for the entire body कीजिए। तो आपका जितना भी टैनिंग हो रखी है, जितनी भी, अ, पिगमेंटेशन हो रखा है, डिसकलरेशन हो रखा है, अनइवन स्किन टोन हो रखा है, ये सबको एड्रेस कर सकता है। अगर आप कोई ऐसे जन हैं जिनके घर में कुछ पार्टी फंक्शन होने वाली है, आप खुद दुल्हन बनने वाले हैं, तो भी आप इस ब्लेंड का इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन take a patch test every single time and then confidently इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि ये नेचुरल चीज़ है, आपकी स्किन पर जो ग्रेस एंड ग्लो लेकर आता है ना, वो कोई भी, कोई भी केमिकल एप्लीकेशन नहीं दे सकता है। दे सकता है टेम्पररी, पर ये आपकी स्किन को विद इन ग्लो कराएगा, which stays for a longer period of time. तो ये था प्रिपरेशन हमारे कमाल के मैजिकल पाउडर का, जो कि आपकी स्किन को अपलिफ्ट कर सकता है। आप इसको फेस वॉश, बॉडी वॉश, उपटन, फेस पैक जैसे भी इस्तेमाल करें, करना चाहते हैं कर सकते हैं and you will see amazing change in your skin. जब आप इसको इस्तेमाल करें, आपको चेंज दिखे तो वापस आके इस वीडियो पर अवश्य लिखिए, क्योंकि preity prerna के चैनल पर पूरा का पूरा परिवार एक दूसरे को हेल्प करता है, नीचे लिखकर बताता है अपना एक्सपीरियंस, अपने results, anything you want to share with all of us. हम बहुत खुश हो जाएंगे आपका कमेंट पढ़कर, तो please do come back and write it down in the comment section. Like करना मत भूलिएगा, SUBSCRIBE करना मत भूलिएगा। मैं ऐसे ही कमाल की चीजें आपके लिए और भी लेकर आती रहूंगी। Till then, take really good care of yourself and know for sure you are amazing. Lots of love.